गाइस फाइनली शाओमी लॉंच कर रहा है इंडिया में शाओमी MI8-2 कल यानी 8 अगस्ट को जहां दोस्तों इंडिया में फोन आने में काफी टाइम लग गया लेकिन ग्लोबल में फोन बहुत ही पहले लॉंच हो गया था आज के इस वीडियो में आप लोगों से बात कर रहा हूँ शाओमी MI8-2 के स्पेसिफिकेशन के वारे में और आप लोगों को बताने वालों कि क्या इफोन लेना सही रहेगा या नहीं तो वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर किजिएगा चलिए वीडियो शुरू करते हैं गाइस अगर हम बात करें शाओमी एमाइए टू की तो इसमें आप लोगों देखने मिल जाता है 5.99 इंच का फुल एचडी स्क्रीन 18.9 एस्पेक्ट रेश्यो के साथ में इस फोन में आप लोगों मिल जाता है स्नापड्राइगन 660 प्रोसेसर और यह फोन बेस्ट है एंड्रोइड वी पॉइट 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 वर्जियन पर जो की बेस्ट रहेगा एंड्रोइड वन प्लैटफॉम पर यानि कि अगर आपको एंड्रोइड के कोई भी अपडेट साते तो आप लोगों स 64 GB OF ROM और घितिसरा वाला रहने वाला तो काफी कमाल का रहने वाला दोस्तों करिग आप लोगङ को मिल जाता है सिक्स अगर् już मिलजाता है त्वällen दोस्तों है ड्रॉम पिक्सल का रेर आलिदी फ्लेष्ट के साथ में रहने और फ्रंट कैमरा की बात करें तो आप लोगों को इसमें मिल जाता है 20 Megapixels का फ्रंट कैमरा जो की LED Flash के साथ में रहने वाला है दोस्तों बात करें इसके बैटरी बैकप की तो आप लोगों को मिल जाता है इसमें 3030 mh की बैटरी जो की non-removable रहने वाली और काफ़ी अच्छा quick charging support रहने वाला है दोस्तो guys Xiaomi Mi A2 में इसके अलावा आप लोगों को मिल जाता है back side में fingerprint scanner और आने आले time में अगर updated version आता है तो आप लोगों को इसमें मिल जाता है face scanner so दोस्तो ये सारे थे इसके key specifications अगर आपको इससे related all specifications शही है तो आपको description में link मिल जाएगा नीचे वहाँ से आप directly जाके इसके specifications read कर सकते हैं so दोस्तो आज के वीडियो में इतना ही मिलते हैं आपनी next video में कुछ नए topics के साथ अगर आपको वीडियो पसंद आयागा तो वीडियो को like share और comment जरूर कीजेगा और channel को subscribe कीजेगा और साथे साथ bell icon को hit कीजेगा ताकि आपको हमारे वीडियो के related notifications मिलते रहे